हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका वेज n Wings के north east ट्रिप में। आज हम आपको लेकर चलेंगे NORTH-EAST के चार खूबसूरत स्टेट्स में, tripura, mizoram, nagaland और manipur में। तो दोस्तों, सबसे पहले हम आपके साथ शेयर करते हैं ट्रिप के कुछ डिटेल्स। ये है हमारे 10 Days 9 Nights ट्रिप का रूट। इस ट्रिप के लिए सबसे अच्छा season अक्टूबर से मई रहेगा। अगर आप नवंबर से जनवरी के बीच जाते हैं तो हैवी वुलन्स और बाकी महीनों के लिए लाइट वुलन्स साथ लेकर जाएं। इन सभी जगहों पर लिमिटेड फैसिलिटीज़ होने के कारण होटल्स पहले से ही ऑनलाइन बुक कर लें। अगर आप खाने के मामले में चूज़ी हैं तो खाने के कुछ आइटम्स हमेशा स्टॉक में रखें, ख़ास तौर से अगर आप वेजिटेरियन हैं तो। इंटरनेट की हेल्प से लोकल travel एजेंट सिलेक्ट करके लोकल transport भी बुक करा लें तो अच्छा रहेगा। डे वन की सुबह हम दिल्ली से फ़्लाइट लेकर tripura की कैपिटल अगरतला पहुंचे और अपने ट्रिप की शुरुआत की लक्ष्मी नारायण मंदिर से। इस मंदिर का आर्किटेक्चर नॉर्थ और साउथ इंडिया के मंदिरों से बिल्कुल अलग था। इसे देखकर महसूस हुआ कि हमारा देश कितना विशाल है और इसमें कितनी विविधताएं हैं। और अब हम आए हैं इंडो बांग्लादेश बॉर्डर पर। tripura तीन तरफ से बांग्लादेश के साथ इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करता है और tripura के इस स्पॉट पर हर शाम बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी होती है। आइए देखते हैं।
ये बांग्लादेश का झंडा है, ये इंडिया का झंडा है।
तो यहाँ हमारे ट्रिप का डे वन कंप्लीट हुआ। अगला पूरा दिन यानी डे टू हमने फुल डे टैक्सी करके tripura साइट सीइंग एंजॉय किया। हमारा पहला डेस्टिनेशन था कमला सागर।
ये तालाब भी बांग्लादेश बॉर्डर पर है और इसके दूसरे किनारे पर आप बांग्लादेश की ट्रेन चलती हुई देख सकते हैं। यहाँ एक वीकली मार्केट भी लगता है जिसमें दोनों देशों के लोग अपने आइटम्स बेचते हैं। अगरतला से करीब 60 किलोमीटर की दूरी पर है हिंदू आस्था का बड़ा केंद्र, त्रिपुरा सुंदरी माता का मंदिर, जो इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। एक बहुत बड़े तालाब रुद्र सागर के बीच में बने हुए इस जलमहल का नाम है नीर महल। बोट से नीर महल तक जाना और महल के झरोखों से दूर तक फैली हरियाली को देखना सुकून देने वाला था। शाम होने से पहले हम वापस अगरतला पहुंच गए और अब देख रहे हैं उज्जयंता पैलेस। 120 साल पुराना ये महल पहले tripura के राजा का रेजिडेंस था, फिर tripura स्टेट का असेंबली हॉल रहा और अब tripura स्टेट म्यूजियम है। इस महल का आर्किटेक्चर और कलेक्शन दोनों देखने लायक हैं। NORTH-EAST की हिस्ट्री, कल्चरल हेरिटेज और ट्रेडिशंस की पूरी झलक इस म्यूजियम में देखी जा सकती है। हमारे डे टू का स्टे भी अगरतला में था। डे थ्री एक खूबसूरत ट्रेन रूट पर गुजरा, जिस पर चलकर हम अगरतला से सिलचर पहुंचे। नाइट स्टे सिलचर में करके हम डे फोर की सुबह mizoram की कैपिटल आइजॉल के लिए निकले। असम के टी गार्डन्स और mizoram के फॉरेस्ट एरियाज का मज़ा लेते हुए शाम तक हिल स्टेशन आइजॉल पहुंच गए। यहाँ काफ़ी ठंड थी और रात में बारिश हो जाने के कारण मौसम और ज़्यादा ठंडा हो गया था। हमारे ट्रिप का डे फाइव आइजॉल साइट सीइंग में बीता। सबसे पहले हमने देखा सोलोमन्स टेम्पल। वाइट मार्बल से बना ये सुंदर चर्च 2017 में ही बनकर पूरा हुआ है, लेकिन ये आइजॉल का सबसे बड़ा टूरिस्ट अट्रैक्शन है। डॉक्टर एल बी साइलो ने 1991 में जेरूसलम के सोलोमन्स टेम्पल को अपने सपने में देखा और इसी से उन्हें mizoram के इस सबसे बड़े चर्च को बनाने की प्रेरणा मिली। इस विशाल चर्च के ऑडिटोरियम की कैपेसिटी 3000 और कोर्टयार्ड की कैपेसिटी 10,000 पर्सन की है। जंगल के प्राकृतिक वातावरण के बीच बना होने के कारण इस चर्च की सुंदरता और भी बढ़ जाती है। हमारा अगला स्टॉप है फालकान मॉडल विलेज। इस मॉडल विलेज में mizoram की सबसे बड़ी ट्राइब यानी मिजो जनजाति की कल्चर, ट्रेडिशंस और रहन-सहन की पूरी जानकारी मिलती है। और दोस्तों, ये है केवी पैराडाइज या mizoram का ताजमहल, जिसे एक पति ने अपनी पत्नी की यादगार के रूप में बनवाया। पत्नी की सन 2001 में एक रोड एक्सीडेंट में डेथ हो गई थी। यहाँ उनकी फ़ोटोज़ और यूज़ किए हुए आइटम्स को रखा गया है।
केवी पैराडाइज एक हिल टॉप पर बना होने के कारण यहाँ से आइजॉल का बेहद खूबसूरत नज़ारा दिखाई देता है। और लास्ट में हमने देखा mizoram स्टेट म्यूज़ियम, जहाँ mizoram की हिस्ट्री, कल्चर और अलग-अलग ट्राइब्स के रहन-सहन की जानकारी देने वाले आइटम्स का शानदार कलेक्शन था। नाइट स्टे आइजॉल में करके डे सिक्स की सुबह हम सिलचर के लिए रवाना हो गए। शाम तक हम सिलचर पहुँचे और वहाँ से फिर रेल का सफ़र शुरू हुआ जो पूरी रात चला। डे सेवन की सुबह हम सिलचर से लुमडिंग होते हुए दीमापुर पहुँच चुके थे। होटल से फ्रेश होकर हमने टैक्सी की और चल पड़े दीमापुर से 70 किलोमीटर दूर nagaland की कैपिटल कोहिमा की तरफ। कोहिमा एक खूबसूरत हिल स्टेशन है और यहाँ अप्रैल के महीने में भी सुबह शाम वुलेंस की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले हमने देखा nagaland स्टेट म्यूजियम। इस म्यूजियम में nagaland में मिले एंशिएंट स्कल्पचर्स, इंस्क्रिप्शंस, nagaland की ट्रेडिशनल ड्रेसेस और आर्टिकल्स का अच्छा कलेक्शन है। म्यूजियम के बाद हमने देखा कोहिमा वॉर सिमेट्री। ये मेमोरियल उन ब्रिटिश इंडियन आर्मी के सैनिकों की यादगार है जो 1940 के कोहिमा वॉर में आज़ाद हिंद फौज के हाथों शहीद हुए थे। कोहिमा में हमारा अगला डेस्टिनेशन था कोहिमा कैथोलिक कैथीड्रल, जो NORTH-EAST India का सबसे पुराना कैथोलिक चर्च है। इसे Mary help of Christians cathedral भी कहा जाता है। ऊंची पहाड़ी पर बने इस चर्च की शेप भी सराउंडिंग से मैच करती हुई है। इस चर्च के आर्किटेक्चर में ट्रेडिशनल नागा हाउसेस के कई एलिमेंट्स शामिल किए गए हैं। इस चर्च में लकड़ी से तराशा हुआ 16 फीट ऊंचा क्रॉस है, जो एशिया के सबसे ऊंचे क्रॉसेस में से एक है। नाइट स्टे हमने पहले से बुक किए हुए रिजॉर्ट निरामया रिट्रीट आरुद्रा में किया और डे एट की सुबह निकल पड़े manipur की कैपिटल इम्फाल के लिए। लेकिन रास्ते में कोहिमा का एक और tourist attraction Naga heritage village देखते हुए हरी भरी पहाड़ियों से घिरे इस विलेज में कल्चरल एक्टिविटीज़ के लिए एक बड़ा स्टेडियम है। इसके अलावा यहाँ nagaland की सभी चौदह ट्राइब्स के ट्रेडिशनल हाउसेस बनाए गए हैं और उन हाउसेस या हट्स को उनकी कल्चर और ट्रेडिशंस के हिसाब से सजाया गया है। नॉर्थ, साउथ और वेस्ट से आने वाले लोगों के लिए ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है NORTH-EAST की कल्चर को जानने की। कोहिमा से करीब 140 किलोमीटर का सफ़र करके हम शाम होने से पहले इम्फाल पहुँचे और होटल में चेक इन करके आ गए कंगला महल। सन 33 से बनना शुरू हुआ, यानी 2000 साल पुराना ये महल इम्फाल नदी के दोनों तरफ बहुत बड़े एरिया में बना हुआ है, लेकिन अब इसका ज़्यादातर हिस्सा खंडर बन चुका है।
ये महल सन 1445 के बाद कई सेंचुरीज तक manipur के राजाओं का रेजिडेंस रहा है। वापस होटल पहुँचने से पहले हमने इम्फाल के गोविंद देव जी के मंदिर के दर्शन भी किए। ये एक बहुत ही सुंदर मंदिर है। डे नाइन की सुबह हम कोहिमा से 30 किलोमीटर दूर सदुचिरू वाटरफॉल्स पहुँचे। ये manipur के बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट में है। ये वाटरफॉल और इनके चारों तरफ लश ग्रीन वेजिटेशन ऐसी नेचुरल ब्यूटी प्रेजेंट करते हैं कि यहाँ से हटने का मन ही नहीं करता। सदुचिरू से 30 किलोमीटर की दूरी पर NORTH-EAST की सबसे बड़ी natural fresh water lake Loktak है। दो मेन एलिमेंट्स इस लेक की सुंदरता को एक अलग लेवल पर लेकर जाते हैं, इसकी फ्लोटिंग वेजिटेशन और फ्लोटिंग आइलैंड्स। फ्लोटिंग आइलैंड्स पर घर भी बने हुए हैं जिनमें लोग रहते हैं। सबसे बड़े फ्लोटिंग आइलैंड पर संगई नाम के हिरन का अंतिम घर है, जिसे सरकार ने नेशनल पार्क घोषित किया है और ये दुनिया का एकमात्र फ्लोटिंग नेशनल पार्क है। Manipur में हमारा last but most exciting destination था आईएनए म्यूजियम। इस म्यूजियम में 1944 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान manipur में हुए वॉर से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स और आर्टिकल्स का कलेक्शन है। यहाँ नेताजी सुभाष चंद्र बोस और उनकी आज़ाद हिंद फौज के यूज़ किए हुए arms and ammunition, guns, uniforms, helmets और बॉटल्स आदि रखे गए हैं। आईएनए म्यूजियम से इम्फाल लौटते हुए हमने रास्ते में इंडिया पीस मेमोरियल देखा, जिसे जापान ने अपने उन सैनिकों की याद में बनाया था जो 1944 के सेकेंड वर्ल्ड वॉर में manipur में शहीद हुए थे। इम्फाल लौटकर रात को हमने होटल में स्टे किया और डे टेन की मॉर्निंग फ्लाइट से इम्फाल से दिल्ली आ गए। तो दोस्तों, यहाँ पूरा हुआ हमारा NORTH-EAST का दस दिन का सफ़र, जिसमें हमने चार स्टेट्स tripura, mizoram, nagaland और manipur के साथ असम के टी गार्डन्स भी देखे। अगले एपिसोड में मिलते हैं एक और ड्रीम डेस्टिनेशन पर। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। नमस्ते।